लोगसभा में स्पीकर के चुनाव के बाद सभी सांसदों ने एक एक कर ओम बिल्ला को शुपकामनाई दी इसी कड़ी में अखिलेश शादों भी अपनी सीट पर खड़े हुए और बोले कि हमारे इंडिया गडबंधन के साथियों से जुड़ कर हम भी आपको धन्यवाद देते हैं बगर अखिलेश शादों ने धन्यवाद और शुपकामनाई ही नहीं दी बलकि बातों बातों में ओम बिल्ला पर ऐसे ऐसे तंज कस दिये जिसे लेकर विपक्ष ने पिछले पांच सालों में खूब आवाजे उठाई हैं अखिलेश शादों ने कहा कि निस्पक्षता इस महानपत की महान जिम्मदारी है आप इस महान इस लोकतांत्रिक न्याय के मुख्य नयाधीश की तरह बैटे हैं हम सब की आप से अपेक्षा है कि किसी भी जनप्रतिनीधी की आवाज दबाई न जाए ताकि निशकासन जैसी प्रक्रिया से सदन की गरिमा को ठेस न पहुंचे अखिलेश शादों ने इसा क्यों कहा इसे विस्तार से बताएंगे पहले अखिलेश शादों का ये बयान सुन लीजिए निस्पक्षता इस महान पत की महान जिम्मिदारी है आप लोगतांतिक न्याय के मुख न्यायदीज की तरह बैठे हैं हम सब की आप से अपिक्षा है कि किसी भी जन प्रदिनेदी की आवाज दवाई न जाए और नहीं निस्कासन जैसी कारवाई दुबारा सदन की गरिमा को ठेस पहुंचाएं दरसल ये तंज अखिले शादों ने स्पीकर उंबिल्ला पर इसलिए कसा क्योंकि 17 लोगसभा में 100 से जादा सांसदों को सस्पेंड कर दिया गया था जिसे विपक्ष ने एक काला अध्याय भी बताया था सिर्फ लोगसभा ही नहीं बलकि दोनों सदनों को मिला कर कुल 206 सदस्यों को निलंबित किया गया था इसका नतीजा ये था कि कई बिल्तो सरकार ने बगएर विपक्ष के सिर्फ ध्वनी मत से ही पास करा लिये थे और बगएर विपक्ष के सदन चल रही थी जिसे लेकर काफी सवाल भी खड़े हुए थे इन सभी चीजों को देखते हुए ही ऐसा हुआ कि आजादी के बाद ये तीसरा मौका था जब लोगसभा अध्यक्ष के लिए चुनाव करना पड़ा वरना आमतोर पर विपक्ष और सत्ता की आम सहमती से इस स्पीकर बन जाया करता है मैं सदन में पहली बार आया हूँ ये नए सदन में मुझे लगा कि हमारे स्पीकर की कुरसी बहुत उची होगी क्योंकि मैं जिस सदन को छोड़के आया हूँ अध्यजी उसकी कुरसी बहुत उची है मैं अध्यजी किसको कहूँ कि ये कुरसी और उची हो जाए जहां ये नया सदन है वही मैं आपकी पीट के पीशे देख रहा हूँ पत्थर तो सही लगे हैं सब कुछ अच्छा लगाए लेकिन कुछ दरार में मुझे कुछ सीमेंट अभी भी लगा दिखाई दे रहा है अध्देश महुत है मुझे उम्मीद है कि आप जितना सत्ता पश्का सम्मान करेंगे उतना ही विपक्ष्का सम्मान करकर हमें भी अपनी बात रचेका मौका देंगे अखलेश के इस बात पर तो सारे संसट ठहाके लगाने लगे क्योंकि कहीं न कहीं नई संसत पर बात रख कर अखलेश यादो स्पीकर के जरीये सत्ता पर निशाना साधने में काव्याब हो गए थी अखलेश यादो के हिसाब से उन्हें लगा था कि नई संसत भवन में स्पीकर की कुरसी और उची होगी और वो चाहते भी हैं कि ये उची हो जाए, मगर ऐसा नहीं हुआ, अखिलेश ने डरसल वही बात दोहराई, जिसे लेकर विपक्ष सत्रवी लोगसभा में सवाल खड़े कर रहा था, और कह रहा था कि नई संसत की क्या जरूरत थी, फिर नई संसत की बनावट उसकी उचाई लंबाई को लेकर काफी सवाल भी खड़े हुए थे, इसके अलावा अखिलेश ने ये भी कहा था, कि अगर जिस तरह विपक्ष की बातों पर अंकुष लगाया जाता है, उसी तरह का बढ़ताव सत्ता के साथ भी किया जाए, अब सबसे जरूरी बात ये है, कि अखिलेश शादों ने अपनी बातों में ये सारी चीजे इसलिए रखी है, क्योंकि सत्रवी लोग सभा में भी ओम बिल्ला ही स्पीकर थे